जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल MATHS BURNER में। हम लोग जो सैम्पल बना रहे थे सेक्शन, उसका आज हम बनाएंगे उसका सेक्शन डी। हमने section A, section B and section C पहले ही ऑलरेडी कर चुके हैं। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो अगर आपने वो नहीं देखा हो तो प्लीज़ उसको पहले ज़रूर देखें। आपको उससे आइडिया मिलेगा कि पेपर में हमारे किस तरीके से क्वेश्चन आते हैं और उसको किस तरीके से हम सॉल्व करके उसके पूरे मार्क्स ले सकते हैं। तो आज हमारे सेक्शन डी की बारी है। उसमें हमारे 35 क्वेश्चन नंबर 35 से लेकर के क्वेश्चन नंबर 40 तक आएंगे। मैं सभी क्वेश्चन का सॉल्यूशन करवाता हूं और इसके भी कराऊंगा। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ उसको लाइक करेगा, कमेंट करके बताइए कैसा लगा वीडियो, और प्लीज़ शेयर ज़रूर करिए अपने दोस्तों के साथ ताकि उनका भी इससे कुछ मदद हो सके। ठीक है, तो आइए फिर आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो हमारा जो सबसे पहला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपको स्क्रीन पे दिखाई देगा कि prove that the length of the tangent drawn from an external point to a circle are of equal length. Question number 35, question number 35 हमें ये दे रखा है कि एक सर्कल है, ये अपने पास ये सर्कल हो गया, सर्कल का सेंटर हो गया। ठीक है, यहाँ से मैंने एक एक्सटर्नल पॉइंट से, ये मैंने P ले लिया, एक्सटर्नल पॉइंट से मैंने दो टेंजेंट डाल लिए इस तरीके से, ये मैंने दो टेंजेंट डाले। ठीक है, इस पॉइंट को मैंने ले लिया नाम A और इस पॉइंट का नाम मैंने ले लिया B। ठीक है, तो मुझे ये प्रूव करना है कि PA और PB दोनों के दोनों बराबर होंगे। तो इसका मैं इसका गिवन लिख के बताता हूँ किस तरीके से क्वेश्चन होगा। सबसे पहले हमारे पास गिवन क्या चीज़ है। गिवन अपने को बस यही है कि इसको अगर मैं O मानूँ तो O is the centre of circle, कि O centre है and PA and PB are tangents of circle. ठीक है, ये दोनों के दोनों टेंजेंट्स भी बनेंगे। हमें इसमें टू प्रूफ में ये करना है कि PA is equal to PB, ये हमको प्रूफ करना है। देख किस तरीके से होगा, हमको इसमें कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा। हमें OA को ज्वाइन करवा देंगे और OB को भी ज्वाइन करवा देंगे। ठीक है, ये अपने पास कंस्ट्रक्शन पार्ट है कि ज्वाइन OA and OB। ये हमने जब ज्वाइन करा लिया, और एक चीज़ और था सॉरी, कि अपने को ये OP जो दिखाई दे रहा है इसको भी हम लोग ज्वाइन कराएंगे।
ठीक है, सभी सब कुछ ज्वाइन हो जाएगा। तो अब हमारे प्रूफ की बारी, इसका क्वेश्चन का प्रूफ होगा कैसे। देखिए अपने को इस क्वेश्चन में दो ट्रायंगल दिखाई देंगे, एक तो हो गया अपने पास OAP and next one is OBP। तो in triangle OAP and triangle OBP, देखिए एंगल OAP बराबर होगा एंगल OBP के, दोनों के दोनों 90 डिग्री बनाएंगे, ईच 90 डिग्री। क्यों बनाएंगे? थ्योरम हमारा 10.2 जो है कि सेंटर से जब भी कोई भी लाइन टेंजेंट पर डाली जाएगी तो हमेशा 90 डिग्री बनाएगा। ठीक है, थ्योरम नंबर 10.2। तो ये हमारा उस रीज़न से हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है जो हो जाएगा अपना रीज़न यहाँ पर OP is equal to OP, दोनों के दोनों कॉमन बन जाएंगे इस सर्कल के ट्रायंगल के लिए। And next one is OA is equal to OB, radii of circle. ठीक है, तो अपने पास जो ट्रायंगल बन गया OAP, ये कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा triangle OBP by SAS से। अगर ये SAS से हो जाएगा प्रूव तो हम लोग ये कह सकते हैं ना फिर अब तो कि PA is equal to PB हो जाएगा, क्यों भाई, तो CPCT से। इस तरीके से हमारा क्वेश्चन प्रूव्ड हो जाएगा। तो 35th question अपना ये था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number 36। Question number 36 में हमें एक कंस्ट्रक्शन का क्वेश्चन दिया हुआ है। इसमें हमको दे रखा है कि write the step of construction of a triangle ABC in which BC is equal to 6.5 centimetre, angle B is equal to 60 degree and angle C is equal to 45 degree. Again write the step of the construction of another triangle whose sides are 4/5 of the corresponding sides of triangle ABC. देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में दो क्वेश्चन बना के हमें दे रखे हैं। सबसे पहले पार्ट में हमें दे रखा है कि एक ट्रायंगल बनाना है जो कि डायमेंशन हमें दे रखी है, उस हिसाब से ट्रायंगल बनाना है। सबसे पहले उस पार्ट के लिए हम सॉल्व करते हैं। ये मैं रफ फिगर बनाऊंगा क्योंकि कंपास से पॉसिबल नहीं हो पाएगा क्वेश्चन। तो स्टेप बताता हूँ, स्टेप को ध्यान सुनते रहिएगा सब। तो सबसे पहले मुझे दे रखा है लेंथ जो कि BC की लेंथ खींच लेंगे हम लोग। BC मुझे दे रखा है 6.5 का, ये मैंने BC ले लिया 6.5 सेंटीमीटर का।
ये। फिर एंगल बी मुझको दे रखा है 60 डिग्री एंड एंगल सी मुझको दे रखा है 45 डिग्री। कंस्ट्रक्ट कर दीजिए। एंगल बी पर जब मैं 60 डिग्री बनाऊंगा तो इसको मान लीजिए कुछ इस तरीके गया ये, ठीक है। एंड एंगल सी जब 45 डिग्री बनाऊंगा तो समथिंग मान लीजिए कि इस तरीके से जाएगा ये, इस तरीके से। तो ये मैंने ए पार्ट ले लिया, तो ABC हमारा ट्रायंगल बन जाएगा, ठीक है। तो इतना करने के बाद अब हमें इस ट्रायंगल का 4/5 पार्ट बनाना है, ठीक है। 4/5 पार्ट किस तरीके से होगा, बी को लेते हुए एक एक्यूट एंगल खींच दिया जाएगा, बी को लेते हुए एक्यूट एंगल, और हमको दे रखा है इसका 4/5 पार्ट करना है। तो जितना भी नीचे जो लिखा रहता है उतने ही मुझे लाइन खींचने पड़ेंगे इस एक्यूट एंगल पे, वो भी इक्वल इक्वल लेंथ पर, ठीक है। तो 5 है तो इस पे कंपास से मैं बी पॉइंट को कंपास पे रखते हुए पेंसिल को 1 सेंटीमीटर ओपन करूंगा और ये लाइन खींच दूंगा। पहला लाइन, दूसरा, तीसरा आर्क, चौथा आर्क, पांचवा आर्क। सबके नाम दे देता हूँ। ये B1 हो गया, B2 हो जाएगा, B3 हो जाएगा, ये B4 और ये अपने पास B5। ये हो गया अपने पास। नेक्स्ट जो स्टेप बनेगा, नेक्स्ट स्टेप ये बनेगा कि मैं B5 को स्केल की मदद से C से ज्वाइन करा दूंगा, ठीक है। कंपास को लेकर के B5 पे रखना है और हल्का सा खोल करके B5 पे रख करके एक आर्क लगा दीजिए। अब ये मैंने एक आर्क लगाया, ठीक है। उसको बिना हिलाए B4 पे दोबारा रख करके एक दोबारा से आर्क लगाएंगे हम लोग इस पर, ठीक है। उनकी लेंथ नापनी पड़ेगी। अब इस आर्क की लेंथ नाप करके, आर्क की लेंथ नाप करके ये जो इस पॉइंट पे रख करके हम लोग इसको काट देंगे। जो B3 के पास जो हमने ग्रीन जो हमने लाइन डाली है वहाँ से इसको काट देंगे और फिर B4 को लेते हुए इसको हम लोग ज्वाइन कर देंगे इस तरीके से। जो दोनों लाइन है, जो दोनों B5C and B4 और इस पॉइंट का नाम रख लीजिए C dash, दोनों लाइन पैरेलल बनेंगी हमेशा फिगर के अंदर, ठीक है। इसी तरीके से अब ऊपर का भी पार्ट किया जाएगा। वही दोबारा से कंपास को थोड़ा सा खोल करके C पे रख करके एक आर्क डालेंगे, बिना हिला C dash पे रख के दोबारा से एक अगेन आर्क, ठीक है। फिर इसको हमको काटना होगा। C इसकी लेंथ नाप करके जो पहले आर्क मैंने खींचा उसी का लेंथ आर्क को लेंथ लेकर के आर्क डाल देंगे और यहाँ से मैं इसको दोबारा से ऐसे ज्वाइन कर दूंगा, इसका नाम दे दूंगा A dash.
ये हमारा कंस्ट्रक्शन बनेगा। आपको स्टेप ऑफ कंस्ट्रक्शन में कुछ भी अपने आप से लिख सकते हैं। तो इससे हमें ये समझ आ जाएगा कि triangle A dash B C dash is 4/5 of triangle ABC। इसमें स्टेप ऑफ कंस्ट्रक्शन है, 4 मार्क्स का क्वेश्चन है, तो स्टेप ऑफ कंस्ट्रक्शन भी इसमें लिखनी पड़ेगी। अगर आपको समझ में आ गया तो आप इसका स्टेप ऑफ कंस्ट्रक्शन आराम से लिख सकते हैं। नहीं समझ में आया तो अगर बिल्कुल भी नहीं समझ में आया तो दोबारा हम कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर नहीं समझ में आया फिर भी तो आप इसको दोबारा से एक बार रीट्राई, मतलब दोबारा से इसको वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 37 में हमें ये दे रखा है, इसके दो पार्ट हैं और पार्ट भी इसका बनेगा। तो फर्स्ट हमें दे रखा है कि a faster train takes 1 hour less than a slower train for a journey of 200 kilometre, ठीक है। The speed of slower train is 10 kilometre per hour less than the fastest train. Find the speed of the two trains. देखिए इसको, इस क्वेश्चन को ज़रा फिगर से मैं समझाने की आपको कोशिश करता हूँ। मान लीजिए कि दो प्लेसेस हैं, ये दिल्ली हो गया and the second one is मान लीजिए कि जयपुर हो गया, ठीक है। दोनों के बीच की दूरी 200 किलोमीटर हमको ये दी गई है, ठीक है। इतना यहाँ से दो ट्रेन निकलती हैं, एक स्लोएस्ट ट्रेन है, एक फास्टेस्ट ट्रेन है। जो स्लोएस्ट ट्रेन है वो फास्टर ट्रेन से 10 किलोमीटर की कम की स्पीड से निकलती है, उसका स्पीड फास्टर ट्रेन के मुकाबले 10 किलोमीटर पर आवर की स्पीड कम लेके चलता है, और वो गाड़ी 1 घंटा लेट पहुंचती है फास्टर ट्रेन के मुकाबले, ठीक है। तो हमको दोनों ट्रेन की स्पीड बतानी है। सिंपल सा क्वेश्चन है। देखिए इसको कैसे करा जाएगा कि सबसे पहले हमें लेट कर लेंगे, let the speed of fastest train, जो फास्टेस्ट ट्रेन होगा उसको मान लेंगे कि x kilometre per hour की स्पीड से वो गाड़ी चल रही थी। उसी तरह दोबारा से इस बार हमको मानना पड़ेगा स्लोएस्ट ट्रेन की जो स्पीड है। स्लोएस्ट ट्रेन बोल रहा है कि मैं फास्टेस्ट ट्रेन के मुकाबले 10 किलोमीटर कम की स्पीड से चलता हूँ, तो इसकी जो स्पीड बन जाएगी बन जाएगी x - 10 की स्पीड, ठीक है। जब इतना हो जाए तो दोनों गाड़ियों को 200-200 किलोमीटर ही मूव करना है, ठीक है। दोनों के लिए टाइम निकाल लीजिए, दोनों को टाइम कितना लगेगा, क्योंकि मुझे जो टाइम का जो क्वेश्चन में डिफरेंस दे रखा है दोनों के, कि दोनों के बीच में अंतर जो आ रहा है टाइम का वो 1 घंटा है, तो मैं इसी को लेकर चलेंगे टाइम को निकाल के। तो अगर मैं फास्टेस्ट ट्रेन की टाइम निकालना चाहूँ तो टाइम और डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है। डिस्टेंस तो वही 200 किलोमीटर ही जाना है, स्पीड हमारे पास फास्टेस्ट ट्रेन की x आ गई, ठीक है। उसी तरह स्लोएस्ट ट्रेन की स्पीड क्या आ जाएगी, वही डिस्टेंस अपॉन स्पीड, मतलब कि 200 अपॉन x minus 10, ठीक है। अब डिफरेंस हमको 1 का दिया हुआ है, तो अब इसको हमको सॉल्व करना पड़ेगा। तो दोनों के स्पीड में, सॉरी दोनों के टाइम का डिफरेंस जो आएगा वो आएगा 1 आवर का, ठीक है। तो इसमें जो बन जाएगा वो इक्वेशन जो बन जाएगी हमारे पास वो बन जाएगा TS minus TF is equal to 1, ठीक है। तो TS के लिए बन जाएगा अपने पास 200 upon x minus 10 minus 200 upon x is equal to 1। बस इसको सॉल्व करना, क्वेश्चन खत्म, क्वेश्चन खत्म। देख लीजिए इसमें से मैं एलसीएम लेता हूँ, एलसीएम लेंगे तो x minus 10 and x रह जाएगा, ऊपर अपने पास आ जाएगा अब 200x minus 200 x minus 10 is equal to 1, ठीक है। Next 200x minus 200x plus 2000 upon x minus 10 into x is equal to 1। यहाँ से हम दोनों के x वाले टर्म्स को हम लोग काट सकते हैं, x x cut जाएगा। अब जो हमारे पास जो आंसर बच जाएगा वो बन जाएगा 2000 upon x square minus 10x is equal to 1। Cross multiplication करेंगे तो x square minus 10x is equal to 2000। Final equation x square minus 10x minus 2000 is equal to 0। इसमें हम लोग अब इसको चाहे डी से कर लीजिए, चाहे मिड स्पीड करके कर लीजिए, किससे भी कर सकते हैं। मैं इसको मिड स्पीड से कर देता हूँ। जो इसको तोड़ना पड़ेगा तो ये हमारा टूट जाएगा 50 एंड 40 के अंदर। तो अपने पास इक्वेशन बन जाएगा 50 minus 40 x minus 2000। Open कर देंगे, ये अपने पास ओपन आ गया, इसका इक्वेशन कॉमन लेंगे, ठीक है, कॉमन लेंगे दोबारा से इस तरीके से। इसके बाद अब दोनों टर्म्स को हम लोग 0 के बराबर पुट कर देंगे, दोनों ही टर्म्स को। तो x minus 50 भी 0 के बराबर एंड x plus 40 भी 0 के बराबर। यहाँ से x की वैल्यू माइनस 40 आ गई और यहाँ से x की वैल्यू 50 आ गई। यहाँ से एक बात समझने की है, हमने जो x late जो कर रखा है ये फास्टेस्ट ट्रेन की हमने स्पीड मानी थी। स्पीड कभी भी नेगेटिव में हो नहीं सकता, ठीक है। तो ये जो चीज़ आ जाएगी ये आ जाएगी इम्पॉसिबल, -40 तो स्पीड पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। तो जो फास्टेस्ट ट्रेन की जो स्पीड थी, मतलब कि फास्टेस्ट ट्रेन स्पीड, ये बन जाएगी अपने पास 50 किलोमीटर पर आवर की। एंड the slowest train की स्पीड क्या बन जाएगी, वो बन जाएगी अपने पास x minus 10 लिखा था हमने, तो x minus 10 लेकर के 50 minus 10 equal to 40 kilometre per hour की स्पीड यहाँ से आ जाएगी। तो यहाँ से बोथ ट्रेन्स की स्पीड निकल चुकी है, दोनों ट्रेन्स की स्पीड यहाँ से हमको मिल जाएगी। इस तरीके से क्वेश्चन हमारा बनना था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 37 का ही और पार्ट जो है इसका क्वेश्चन अपने पास ये है कि सॉल्व फॉर एक्स करना है। इक्वेशन में दे रखी है x plus 1 x minus 1 minus x minus 1 upon x plus 1 is equal to 5 upon 6। ये हमको इक्वेशन दे रखी है, इसमें हमको x की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। देखिए कैसे करेंगे, वही फ्रैक्शन दिख रहा है, एलसीएम कर दीजिए। तो x minus 1 x plus 1, ऊपर इक्वेशन बन जाएगी x plus 1 का whole square minus x minus 1 का whole square is equal to 5.6। ये वाला बन जाएगा ए स्क्वायर, ऊपर जो टर्म बन रहा है इक्वेशन बन जाएगी अपने पास a square minus b square की वैल्यू। तो अपने पास इसकी जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी x plus 1, मतलब a plus b and a minus b upon x square minus 1 is equal to 5.6। Solve कर देंगे इसको, 1 से 1 कट इसमें और इसमें x से x cut, ठीक है। यहाँ से जो इक्वेशन बन जाएगी वो अपने पास बन जाएगी 2x multiply 2 x square minus 1 is equal to 5.6।
नेक्स्ट स्टेप में 4x upon x square minus 1 is equal to 5.6। Solve कर दीजिए इसको, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देंगे इसका, तो 24x minus 5x square minus 5, ठीक है, तो 5x square minus 24x minus 5 is equal to 0। अब हमको इसको मिड स्प्लिट कर देता हूँ मैं, इसको मिड स्प्लिट आसान पड़ता है, इस तरीके से मैं मिड स्प्लिट करना चाहता हूँ। तो फर्स्ट एंड लास्ट हमको मल्टीप्लाई करके इसको तोड़ना, ब्रेक करना होगा अपना। तो 5 5 25 और 25 को इस तरीके से तोड़िए ताकि प्लस माइनस करके 24 आ जाए, ठीक है। तो अपने जो नंबर टूटेगा 25 एंड 1 में ही टूट जाएगा, ठीक है। तो 5x square minus 25 minus 1x minus 5 is equal to 0। तो 5x square plus 1x minus 5 is equal 0। First two में से 5x common लिया तो x minus 5 रह गया, प्लस 1, इसमें से x minus 5 को आ गया बाहर, is equal to 0। यहाँ से x minus 5 बाहर और 5x minus plus 1 is equal to 0। ये दो टर्म्स आगे, दोनों को 0 के बराबर पुट कर देंगे अपने। तो यहाँ से x minus 5 को अगर मैं 0 के बराबर पुट करता हूँ, x की वैल्यू आ जाएगी 5, and the next one is 5x plus 1 is equal to 0, तो x की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी -1/5। ये अपने पास दो इक्वेशन, इसकी दो वैल्यूज यहाँ से आ जाएंगी, ठीक है। तो ये अपने पास पूरा एक सॉल्यूशन बना है। 37th question यहाँ से कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 38। Question number 38 mensuration question है कि हमें spherical bowl of internal dia 36 centimetre containing a liquid. This liquid is to be filled in a cylindrical bottles of radius 3 centimeter and height 6 centimeter. How much such bottles are needed to be empty the bowl? Simple सा क्वेश्चन है कि एक ये हमको एक हेमिस्फेरिकल बाउल दिया हुआ था, ठीक है, इसमें कुछ लिक्विड रखा हुआ है, कुछ इसमें लिक्विड रखा हुआ है, ठीक है। इस लिक्विड को मुझे एम्प्टी करना है, खाली कर देना है। सिलेंड्रिकल्स ऐसे ऐसे छोटे छोटे बोटल्स रख रखे, इसके अंदर ये सारा का सारा बाल डाल देना। तो ये पूछा जा रहा है कि इसके डायमेंशन में दे रखे दोनों की, तो कितने सिलेंड्रिकल बोटल्स लगेंगे अगर मुझे इस पूरा का पूरे को खाली करना होगा। सिंपल सा कंसेप्ट है। कंसेप्ट ये लगेगा कि इसका जो भी वॉल्यूम होगा और इसका जो भी वॉल्यूम होगा, दोनों के वॉल्यूम बराबर रख देने हैं मुझको, ठीक है। तो देख लीजिए सबसे पहले हेमिस्फेयर, हेमिस्फेयर के बारे में हमें क्या क्या चीज़ें दे रखी हैं।
हेमिस्फीयर का डाया मुझे डी की वैल्यू 36 सेंटीमीटर दी हुई है, मतलब कि रेडियस बन जाएगा अपने पास 18 सेंटीमीटर का। और जो सिलेंडर है, सिलेंडर के लिए मुझको रेडियस दे रखा है 3 सेंटीमीटर का और हाइट दे रखी है 6 सेंटीमीटर। ठीक है, लगा दीजिए कंसेप्ट, दोनों के वॉल्यूम को बराबर कर दीजिए। वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फीयर क्या आएगा? वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फीयर का फॉर्मूला आ जाएगा 2/3 पाई are cube. ठीक है, तो 2/3 पाई को ऐसे ही छोड़ देंगे, आर की वैल्यू हो जाएगी अपने पास 18 मल्टीप्लाई 18 मल्टीप्लाई 18। इसको सॉल्व करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसको सॉल्व करेंगे फिर काटेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे पहले, फिर काटेंगे, डिवाइड करेंगे मीन्स, तो बहुत टाइम लग जाएगा और आंसर सॉल्व बहुत कंफ्यूजिंग सा हो जाता है, बहुत डिफिकल्ट हो जाता है सॉल्यूशन। इसको इतने भी छोड़ देंगे, इसको इक्वेशन 1 मान लीजिए बल्कि नहीं तो। ठीक है, अब उसी तरह आ जाएगा वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर। सिलेंडर का वॉल्यूम होता है पाई आर स्क्वायर एच, ये हो गया पाई, आर की वैल्यू 3 मल्टीप्लाई 3, एच की वैल्यू 6। ये अपने पास सेकंड वॉल्यूम आ गया। जैसे हम दोनों कंसेप्ट में देखा भी हमने कि दोनों की वॉल्यूम को बराबर रख देना है, तो वॉल्यूम को बराबर यहाँ से हम लोग रख देंगे। ये हो गया 2/3 pi into 18 into 18 into 18 is equal to pi into 3 into 3 into 6। काटना स्टार्ट, कटिंग करनी स्टार्ट कर दीजिए। देखो पाई से पाई पूरा कट, ये 6 से 18 है, 18 से एक 18 काट दिया मैंने। 3 की टेबल में ये 18 जाएगा 6 पर और इसकी टेबल में जाएगा 2 पर। ठीक है, तो यहाँ से जो वैल्यू बच जाएगी अपने पास सब वो बन जाएगी 2 इंटू 18 इंटू 2, तो 36 इंटू 72, मतलब कि टोटल जो बोटल्स लगेंगी वो 72 बोटल्स रिक्वायर्ड होंगी मुझे। ठीक है, तो नंबर ऑफ बोटल्स रिक्वायर्ड 72, यहाँ से इसके आंसर 72 बोटल्स आ जाएंगे। ठीक है, next question, question number 39। Question है कि the following data show the distribution of total household expenditure of worker in a city, find the mean of the data. मतलब कि 200 घरों का ये देखा गया है कि पर महीने में कितने परिवार का कितना खर्चा हो जाता है, उसका एक डाटा बना दिया गया है कि 10 से 15 हज़ार का जो खर्चा है ये 24 परिवार घरों में होता है। 15,000 से 20,000 का खर्चा 40 घरों में होता है। तो हमें इन सब की मीन निकालनी है, मतलब उस कॉलोनी का कितना कितना लगभग पैसा लग जाता है एवरेज, ठीक है। तो सिंपल सा है, सबसे पहले इसका हम बनाते हैं ग्राफ, ठीक है। ग्राफ मीन्स ये टेबल बनाते हैं, टेबल बना के देखा, देखिए हमको पूरा पूरा एक टेबल दे रखा है इस तरीके का ही, और इस टेबल का हमको मीन निकालना है। कैसे निकालना है इसका, कि जो मैं डायरेक्ट मेथड होता है इसका मैं वो लगा रहा हूँ। एक्स की वैल्यू कैसे निकलेगी, एक्स की वैल्यू होती है upper limit plus lower limit upon 2। ये जैसे कि 10 to 15 है तो ये लोअर लिमिट बन जाएगी और ये वाली अपर लिमिट, ठीक है। ये वाली लोअर लिमिट और सेकंड वन is upper limit, दोनों प्लस अपॉन 2 कर देंगे। 10 प्लस 15 25, 25 अपॉन 2 12.5, ये वाली आ जाएगी अपने पास 7.5। ये नेक्स्ट वन is 22.5, 27.5, 32.5, 37.5, 42.5 and 47.5। Next one is FIXI है। FIXI में मुझे सबसे पहले जो दोनों की पहली वैल्यू है उसको मल्टीप्लाई करना होगा। 24 मल्टीप्लाई 12.5, ये आ गया अपने पास 300, ठीक है। नेक्स्ट वन is 40 multiply 17.5, ये आ गया अपने पास 703 है। फिर है अपना 33 मल्टीप्लाई 22.5, ये है अपना 742.5। नेक्स्ट वन is 28 multiply 27.5, ये आ रहा है 770। नेक्स्ट 32.5 मल्टीप्लाई 30, ये बन रहेगा 975। ओके, अगला बन जाएगा अपने पास 22 मल्टीप्लाई 37.5, ये बन जाएगा अपने पास 825। नेक्स्ट है 16 मल्टीप्लाई 42.5, ये बन रहा है 680। And the last one is 747.5 multiply 7, ये बन रहा है अपने पास 332.5। सबको करना होगा अपने को प्लस, तो 332.5 प्लस 680 प्लस इन सबको प्लस करने पर आ रहा है अपने पास, इनका जो प्लस करने पर आएगा ये आ जाएगा 5325। बस मीन का फॉर्मूला लगा देंगे। मीन का जो फॉर्मूला होता है, मीन का फॉर्मूला हो जाएगा एक्स बार, ये मीन हो जाएगा, तो ये फॉर्मूला बन जाएगा अपने पास summation of F I X I upon summation of F I, ठीक है। तो summation of F I X I की वैल्यू आ रही है अपने पास 5325 अपॉन 200। तो यहाँ से जो आंसर आ जाएगा 2 6 6 2 5। तो ये इसका आंसर, मीन आंसर अपने पास निकल जाएगा कि 26.625 का उस लोकेलिटी में एवरेज दे रहा है, ठीक है। ये क्वेश्चन हो गया हमारे पास। तो last one question is question number 40 and that question is from height and distance. के क्वेश्चन दिया हुआ कि as observe from the top of 75 metre high light house from sea level, the angle of depression of the two ships are 30 degree and 45 degree. If one ship is exactly behind the other on the same side of the lighthouse, then find the distance between the two ships. ये क्वेश्चन दो तरीके से आता है। इस क्वेश्चन में बोला गया है कि जो शिप है, इस क्वेश्चन में पहले समझ लीजिए क्या बोला गया है। इस क्वेश्चन में बोला गया कि जो एक लाइट हाउस है, ये 75 मीटर का लाइट हाउस है, ठीक है। दो शिप्स हैं, एक शिप यहाँ पर है, एक शिप यहाँ पर है, दोनों की दोनों शिप एंगल ऑफ डिप्रेशन बना रही हैं, ठीक है। तो एक जो एंगल ऑफ डिप्रेशन बना रही हैं, एक तो बना रही है अपने पास 30 डिग्री का, तो ये बन जाएगा 30 degree, second one is 45 degree, ठीक है। ये अपने को क्वेश्चन दे रखा है, तो हमको ये बताना है कि दोनों शिप के बीच की दूरी कितनी है। इसको मैं ABCD मान लेता हूँ, ये ए हो गया, ये बी, ये सी और ये डी, डायमेंशन ले ली। देखिए ये जो क्वेश्चन आता है इसमें तो हमें जो क्वेश्चन दे रखा है कि दोनों शिप एक ही तरफ है, इसमें एक नया क्वेश्चन भी बनता है कि वो शिप दोनों लाइट हाउस के अपोजिट भी है, एक दूसरी तरफ एक अपोजिट तरफ, ठीक है। उस तरह से क्वेश्चन भी आता है। तो एंगल ऑफ डिप्रेशन का 30 एंड 40 दे रखा है, तो अपने पास ये जो एंगल बन जाएगा ये 30 degree and the second one is 45 degree. इसको मैंने x ले लेता हूँ, इसको चीज़ को BC को, और ये मैंने ले लिया y। लिखना स्टेटमेंट लिख देंगे, let BC is equal to x metre and CD is equal to y metre, ठीक है। तो in triangle ABC triangle में हमने देखा कि 10 45 लगा करके मेरे पास AB upon BC आएगा, जो कि वैल्यू देगा मुझे 75 अपॉन एक्स की। tan 45 1 जानते हैं, ये बन जाएगा 75 अपॉन एक्स। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते एक्स की वैल्यू आ जाएगी अपने पास 75 मीटर का। ये अपने पास एक्स की वैल्यू आ गई। अब हमें जो इसका नेक्स्ट जो निकालना होगा वो निकालना है इन ट्रायंगल ABD। इस ट्रायंगल में हम लोग दोबारा से tan 30 लगाएंगे इस बार, लेकिन तो ये हमको देगा AB upon BD की लेंथ, जो कि लेंथ बन जाएगी 75 upon x plus y। Tan 30 की वैल्यू होती है 1 अपॉन √3 के बराबर, इसको क्रॉस में कर देंगे तो x plus Y की वैल्यू बन जाएगी अपने पास 75 √3। इस x की वैल्यू को इसमें हम लोग पुट कर देंगे स्टेटमेंट लिखते हुए, इसको मतलब इक्वेशन 1 मान लेंगे, ठीक है। इसको पुट कर देते हैं, पुट करेंगे तो x की value 75 plus y is equal to 75 √3। Y की वैल्यू को निकालने के लिए 75 √3 माइनस 75 आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ से अपने पास 75 मैंने कॉमन लिया तो √3 माइनस 1 आ जाएगा। So the distance between both ship is 75 √3 minus 1 metre. ये अपने पास इसका आंसर हो जाएगा और इस तरीके से इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा सैम्पल वर्क पूरा कंप्लीट हो जाता है। 40 के 40 क्वेश्चन मैंने करा दिए हैं। Section A, section B, section C and section D अलग अलग हुए हैं इसके, ठीक है। तो अगर आपको फिर भी इसमें कुछ दिक्कत आ रही हो तो कमेंट करके मुझसे जान सकते हैं, पूछ सकते हैं, ठीक है। एंड अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन भी दबा लें ताकि मेरी और वीडियोज़ ऐसे जो आएंगी उनको आप देख सकें और उनसे कुछ फ़ायदा ले सकें। लाइक करिएगा, कमेंट करके बताइए कैसा लगा वीडियो और शेयर ज़रूर करिए ताकि आपके दोस्तों को भी इससे कुछ फ़ायदा हो सके, आपके रिलेटिव्स को इससे कुछ फ़ायदा हो सके, उनको भी शेयर करके रखिए, शेयर करिएगा। तो आज के लिए इतना ही, जय हिंद।